मदवदेश टूरिजम बोर्ड ने मदवदेश के विभिन्य परेटन स्थलों के प्रचार के लिए राजधानी रायपूर में मेगा रोडशो का प्लान बनाया है जिसके लिए 36 गड़ के लगभग 89 ट्रेवल्स रोडशो में हिस्सा लेंगे इस रोडशो के माध्यम से मदवदेश के परेटन स्थलों की जानकारी आम लोगों को दी जाएगी जिससे भारत का दिल जीतने के लिए MP टूरिजम बोर्ड को आसानी होगी मदवदेश टूरिजम बोर्ड की डिप्टी डारेक्टर दीपिका राय चौधरी ने बताया कि रायपूर से भोपाल के बीच अब यात्रा सुगम हो गई है फ्लाइट, रेल और सडक मार्क इससे अच्छुता भी नहीं है राय चौधरी ने कहा कि 36 गड़ के ट्रेवल्स एजेंटों को मदवदेश की खुबसूरत परेटन स्थलों के बारे में ट्रेनिंग दी गई है ताकि वे परेटकों को गाइड कर सकें अब 36 गड़ वासी भी MP टूरिस्जम को अच्छे से जान सकेंगे और इसका फायदा भ्रहमन के दौरान ले सकेंगे अभी तक 36 गड़ के परेटक मदवदेश में कानहा किसली और अमर कंटक से ही वाकिफ हैं उन्हें और परेटन स्थलों की जानकारी देने ही मेगा रोडशो का आयोजन किया जा रहा है कि लोगों को मालूम नहीं है इसलिए आज हमारे आने का मकसद ही कि राइपूर के जो हमारे मीडिया के साथ ही उनके थू से हम ये मेसेज पास करें कि राइपूर भॉपाल फ्लाइट हो गई है राइपूर इंदोर फ्लाइट है आप इसका इस कनेक्टिविटी का लाव है और जो शाम को हमारा जो इवेंट है जिस ट्रावल एजन के साथ नेट्वरकिंग वाला है मुझे लगता है वो भी और भी जादा उनके और भी नॉलेज हो जाएगा हमने एक दिन पहले जो ट्रेनिंग की है उनको और भी जादा हमारे जो प्रोड़क्स है नहीं नहीं ज तो हम अपने टूर ऑपरेटर स्थ्रू थ्रू से यह हम करना चाते हैं और यही मकसद है हमारा यहां पर आने का किपको बिकॉस वी फील कि रायपूर इस वरी इंपॉर्टन मार्केट फोर अस जैसे कि महाराष्ट्रा है जैसे वेस बेंगॉल है जैसे गुजरात है और इस चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक और शेयर करें जैसे वी बिडियो अप्डेट्स कि लिए बैल आएकोन का दबार इस ती वे रिपोर्ट यूद इचाइड